Hello friends, तो जैसा कि आप सबको पता दिवाली आ रही है तो चली अपने किचन को भी डेकोरेट करते हैं तो चली एक उसके लिए DIY करते हैं बहुती जी से DIY मैं करने वाली हूं, बजट फ्रेंडली बिना पैसे खर्च किए तो मुझे मेरे पास ये कुछ कबार पड़े हूं है, मुझे इसी से DIY करनी है, तो मैंने सुछा कुछ आइडिया नहीं आ रहे हैं, चले हमाजान पर देखते हैं तो मुझे एक DIY पसंदा है, लिए मैं पास कुछ हाट सा कार्ट बोड नहीं था, मैं बस ये केक का बेज था तो मैंने सुछ चलो इसी से बनाते हैं, तो बस मैं इसी से बना रहे हूं, सो welcome back to our channel, everything is here with Manjula मैं Manjula का बहुत बहुत स्वागत करती हूं, अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिएगा, और साइड में देगे बल आकूं को ज़रूरी हिट कर लेजिएगा, जिससे आपको आने वाले में चैनल की वीडियो बहुत हलका सा लेना है, जिससे ये थोड़ा सा वुड वाला जो इस्ट्रक्चर होता है उस तरीके से बनाने की मैं ट्राइ कर रही हूं, बहुत हलका सा लेना एकदम ड्राइ बिदाउट वॉटर इस तरीके से इसको देखे, और उसके पास साइडों में उसका बॉर्डर है इसको हम प्रॉपर पुरा ब्लैक कर देंगे, पुर湃 साइड से हमें ब्लैक कर देना है एक दाम अच्छे से, तो यह हमारा ड्राइ होगया, चलिए इसको मैं डेकोरेट करती हूँ, तो इसके लिए मैं ऑरगेलिक पेंट वाला जो आता है पैंट, मैं उसका यूज कर रही तो जो उस पे लिखा है, मैं सेम वही लिख रही है, जो उस पे लिखा था, Bless Da Kitchen, वही सेम मैं यहाँ पर लिख रहे हूं, जैसा डिजैनिस में था, सेम तू सेम मैंने यहाँ बना दिया है, और इसकी वपर long lasting रहे हैं, इसलिए मैंने बारदिस पर अप्लाई कर दिया है, देख करते हैं तो यह मेरे पास एक white cardboard box का इस पर मैं इस तरीके से measure करके अपने आप चाहें तो आपके पास घर में spatula गएरा होता है आप उससे भी measure करके निकाल सकते हैं मैंने इसके recording आर्केलिक paint से भी दिखाऊंगे बहुत सब के पास chop paint नहीं होते हैं इसलिए मैं दोनों से करके दिखाया है जिससे आपके लिए help हो सके तो दूसरा मैं देखिए normal paint से यूज़ कर रही हूँ आप किसी भी color का यूज़ कर सकते हैं जो भी आपके घर में available हो तो सारा हम color करके र अब सारा अच्छे से dry हो गया मेरा तो चलिए इस पर कुछ designing करते हैं तो यह आप देखेंगे tissue paper की designing वाला जो नइपकी नाता है यह है मैं इसको कुछ flowers हैं इसको मैं cut करके निकाल ले रही हूँ और इसमें मैं glue लगा के और इसको मैं इसके उपर लगा दूँगी मैंने glue apply क कर दिया है अगर आपको जलासी भी मेरे DIY मेरे decoration वीडियो अच्छी लगते हैं तो प्लीज मेरे सब्सक्राइब कर लिजेगा अगर आप पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं और comment section में बंजर जरूर बिताएं का कौन सी DIY सबसे ज़्यादा अच्छी लग रही है उसके इस पर लगा दिया है उसके यहां भी पैन कहीं यूज करें जो अर्कलिक पेंट वाला पैन आता है फस्ट पर मैं लिख रहे हैं इट उसको थोड़ासी से डाख कर देंगे सेकेंड पर मैं लिखूंगे ड्रिंक छिली इस पर ड्रिंक लिखते हैं अच्छे से इस तरीके से दोंगे इसके उपर भी मैंने बार्ने से अप्लाइं कर दिया है बहुत यह अच्छा से हमारे डेकॉर होके आ गया यह देखिए बार्ने से अपके जो भी डिएइवाइस होते हैं वो लांग लास्टिंग होते तो आप बार्ने ज़रूर एप्लाइग करिएगा इसको भी मैंने masking tape की हद से यहां पर जिपका दिया है masking tape क्या होता है इससे हमारे कोई निसान नहीं पड़ते हैं तो इसलिए masking tape का यूज़ करना चाहिए उसके देखिए मेरे ये तीन container है चाहे coffee और चीनी के तो मैं नया नहीं खरीज सकती तो मैं इसी का सुच है मैंने कुछ makeover किया जाए तो बस मैंने इसको ले दिया है इसके उपर acrylic white pen का यूज़ करूँ इस तरीके से हमें randomly dots रख देने है ठीक है इस तरीके से हम dots रख देंगे पूरी box में रख देना है बीच का थोड़ा सा हिस्सा हमें खाली रखना है इस तरीके से हम इस पूरी तरीके से में dot रख देंगे बीच में थोड़ा सा खाली किया है अब इसके उपर मैं लिखोंगी tea जैसा आपका box है आप अपने पुराने box का भी makeover कर सकते हैं आप पता ह और इसके उपर भी मैंने वार्णी सप्लाई कर दें जिससे यह long lasting हो जाएगा जो हमारा paint है वो निकलेगा नहीं wash करने के बाद भी तो इस तरीके से देखिए मेरा बहुत ही सुंदर सा sugar tea और coffee container ready हो गया without any investment बस एक white paint अगर pen नहीं है तो white paint का भी यूज़ कर सकते हैं 4 DIY यह इसके बीच में बस में डिजाइनिंग करूं आप सोच रहें कि मैं maximum जहां पर pen यूज़ कर रहे हूं अगर आपके पैन नहीं है तो बहुत इजली जो डिजाइन में कर रहे हूं ब्रस से भी हो सकते बहुत इजली लेकिन को डेकोरेट करना था इसलिए मैंने लास्ट मिनट मैंने इस तरीके से दो लिए हैं एक पर मैंने keyword designing की है और एक पर मैंने name लिखा है उसके बड़ मैं इसको भी tape की help से लगा दूँगी इसको भी मैंने यहाँ पर लगा दिया है अब चलिए एक कुछ organizer मनाते हैं क्या होता है space यह आपको पता है कि हम लोग के पास कितने space की कम तो मेरे पास यह क्लोबिया का बॉक्स है यह बॉक्स ऑल्रेडी बहुत सुन्दर है इसलिए मैं इसके उपर कोई भी पेपर बगारा नहीं लगाऊंगी आप चाहें अगर आपका प्लेन काड़बूर्ड बॉक्स है तो उपको पर कोई भी पेपर या कोई भी पैकट जो भी अब गिफ्ट रैपर आता है उसको अब उससे कवर कर सकते हैं और उसको हमें सेलो टेप की हल्प से इसको इस तरीके से कट करके बनाऊंगी देखे इस तरीके से और मैंने यह काड़बूर्ड का जो बढ़कन था मैंने कट करके नीचे लगा जैसी इसका वेस जो काफी सेविंग कर सकते हैं फिर मैं इसको अपने वाडरोब में अच्छी खासी हाइट है तो इससे प्रोपर तरीके से हमारे कप ग्लास और नाइस हो जाते हैं जो हम ऐसे रखते तो एक ही होता है तो हमारा काफी मतलब से इसको बीकलर कर दिया है तो बहुत ही सुंदर हो गया पुरान था कुछ मतलब मुर्चे भी लग गय थे तो काफी बेकार हो गया तो इसको इसको मैं ने इस पुरे पहरान से ग्लर कर दिया है तो ये भी मारे एक्दम न्यू सा और नाइजर बनके रैडी हो गया है यह देखिए बहुत ही सुंदर सा इकदम बारित कलर का इशे ल कर सकते हैं देखे तो मेरा यह प्यारासा में कोई हो गया छलिएर करते हैं इस वीडियो की यह दिखी मेरा यह यह बूरी कंडिशन में यह बहुत ही बूर्पाइजा करें इस प्रेक बायों भीटो था प्रेकर यूजार बाइ बाइ